Hello friends, welcome to Chandroul's Kitchen. मैं हूं आपकी होस्ट संध्या और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं Tandoori Missi roti की recipe. तंदूर तो हमारे घर में होते नहीं हैं, लेकिन हम तवे पे इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं और आपको बिल्कुल ढाबे की कमी महसूस नहीं होगी, रेस्टोरेंट की कमी महसूस नहीं होगी और बहुत ही कम चीज़ों के साथ ये बन जाती है बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना ना भूलें।
ये हमें चाहिए गेहूं का आटा, मैंने दो कप लिया हुआ है, एक कप बेसन, और जितना गेहूं का आटा होगा उसका आधा बेसन लेंगे, Kasoori Methi एक बड़ा चम्मच, एक छोटा चम्मच Ajwain, एक चौथाई चम्मच नमक या स्वादानुसार, एक चौथाई चम्मच हल्दी, हींग दो चुटकी, और इसे बनाने के लिए Cooking Oil. सबसे पहले एक बड़े बर्तन में हम आटा ले लेंगे गेहूं का, बेसन मिक्स करेंगे इसमें। अब Kasoori Methi को अच्छे से हाथ से क्रश करके इसमें डाल देंगे। हल्दी ऐड करेंगे, बेसन का कलर पीला होता है, नमक ऐड करेंगे, बट हल्दी ऐड करने से ये बहुत अच्छा लगता है देखने में। Ajwain ऐड करेंगे। अब इसमें हम दो चुटकी हींग ऐड कर देंगे। इसमें एक छोटा चम्मच Cooking Oil ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, इसे हाथ से ऐसे करके, ताकि इसमें गिलटियाँ ना रहें। अब इसके बाद में हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके आटे को गूँथ लेंगे। ये थोड़ा चिपचिपा आटा रहेगा, महीन बेसन रहता है और आटा तो दोनों आपस में चिपक के हाथ में थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का लगेगा, बट इसे हम जब गूँथेंगे और रखेंगे तो ये आटा अपने आप सेट हो जाता है पाँच दस मिनट रखने के बाद में। तो ये ऐसे करके इसका आटा भी हम थोड़ा गीला ही लगाएंगे, बहुत सूखा नहीं। ये देखिए, ये देख ही सकते हैं कि ये गीला आटा है, काफ़ी चिपचिपा टाइप का दिख रहा है। अब क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा तेल लेंगे और इसके ऊपर डाल करके इसे ऐसे मिक्स करते हुए ढक करके रख देंगे पाँच से दस मिनट, ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। अब मैं दस मिनट बाद इसे देख लेती हूँ। ये देखिए, आटा अब सेट हो गया है और ये, ये देखिए बनाने के लिए रेडी है। इसका आटा थोड़ा हम गीला ही लगाएंगे तभी misi roti हमारी अच्छी बनती है, बहुत सूखा आटा नहीं। और जब आपको गीला लगेगा हाथ में तो आप ये सूखा आटा लगा करके इसकी लोइयाँ काटिए। ये देखिए, ऐसे करके हम हाथ से रोल करके और आटा थोड़ा-थोड़ा ऐड करके ये हम इसके पेड़े बना लेते हैं, लोइयाँ बना लेते हैं। ये देखिए, ऐसे करके पहले सारी लोइयाँ बना के रख लीजिए। इतने आटे में चार से पाँच लोइयाँ बनेंगी, जितनी बड़ी आप साइज़ की रोटी चाहते हो। अब मैंने एक लोहे का तवा लिया है, इसमें मैंने थोड़ा पानी छिड़क दिया है और फिर गरम किया है। ये एकदम गरम तवा है। एकदम गरम तवे में ही हम आ, ये रोटी को रखेंगे तो तवा गरम होने देंगे। और अब एक लोई को लेंगे, सूखे आटे में थोड़ा लपेटेंगे इसे। इसे आपकी लोइयाँ बिल्कुल भी चिपकेंगी नहीं और रोटियाँ बहुत अच्छी बनेंगी। और इसके लिए हमें पानी भी चाहिए होगा, जो कि हम रोटी में एक साइड लगाएंगे। अब इसे ऐसे ही चलाते हुए बेलन को हल्के हाथ से इसे बेलिए, नहीं तो ये चिपक जाएगी क्योंकि आटा गीला है और सूखा आटा बीच-बीच में लगा करके ही इसे बेलिए। देखिए ऐसे ही करके इसे हम बेल लेंगे और आपकी रोटियां बहुत अच्छी बनेंगी, बिल्कुल तंदूरी जैसे आप ढाबे में खाते हैं, रेस्टोरेंट में जा कर के खाते हैं, वैसी रोटियां रहेंगी टेस्ट में। अभी रोटी बन कर के तैयार है। अब इसमें एक साइड में हम पानी लगा लेंगे, तो थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी लेंगे और ऐसे चम्मच से फैलाते हुए लगाएंगे ताकि कि ये तवे में चिपक जाए, क्योंकि अगर पानी अच्छे से नहीं लगा होगा तो ये तवे पे चिपकेगी नहीं। और इसके लिए लोहे का तवा ही यूज़ करें, नॉन स्टिक पैन में ये नहीं बनेगा। तो इसे अच्छे से इसमें चारों तरफ हम पानी लगा लेंगे। अब जो पानी वाला साइड है, ये देखिए तवा एकदम गर्म है। अब जो पानी वाला साइड है उसे हम तवे में चिपका देंगे। ये देखिए अब इसमें हल्के हल्के एकदम गर्म तवा है, वैसे ही इसमें बबल आने लगेंगे और इसे थोड़ी देर पकाएंगे जो इसमें काफ़ी बबल्स आपको दिखने लगे। ये देखिए अब इसे हम पलट कर सेकेंगे। तवे को पलट करके ऐसे सेकने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और एक ऊपर की तरफ भी ये अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए इसे ऐसे ही चारों तरफ तवे को चला चला करके हम सेकेंगे ब्राउन चित्ती आने तक। ये देखिए और पानी लगे होने की वजह से ये तवे से निकली नहीं। पहली रोटी हो सकता है थोड़ा आपकी चिपकेगी, नेक्स्ट रोटी आपकी बहुत अच्छी बननी शुरू होगी। तो ये देखिए रोटी बन करके तैयार है। अब एक चिमटे की सहायता से इसे हम धीरे-धीरे करके ऐसे निकाल लेंगे। अब देखिए ये पलट के, ये देखिए बिल्कुल तंदूरी लग रहा है कि एकदम तंदूर में बनी हुई रोटी है। ऐसे ही करके हम सारी रोटियां बना करके रख लेंगे। ये देखिए बस कुछ बातों का ख्याल रखें कि रोटी बनाते समय तवे को अच्छा गर्म कर लें और आटा थोड़ा गीला लगाएं और अच्छे से अल्टा पलटा करके सेकें। पहली बार में थोड़ा पानी छिड़क दे तवे पर, तवा अच्छे से गर्म हो। अब इसमें आप देसी घी, बटर जो चाहे वो लगा करके एंजॉय कर सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा सेका है क्योंकि इसका सौंधापन बहुत अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसे हल्की चित्ती आने तक सेकें।
तो अब हमारी रोटियाँ बन करके, मिस्सी रोटी बन करके तैयार है। और आप इसे किसी भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ, दाल के साथ में इंजॉय करें और अपने feedback मुझसे ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thank you.